वशिष्ठ महर्षि और प्रभु रामचंद्र जी का ज्ञानमयी संवाद सुनते हैं the Art Of Living के फैकल्टी Swami Vaishampayan जी की वाणी से। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे जरूर सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को भी जरूर दबाएं।
जय गुरुदेव। योग वशिष्ठ के अगले एपिसोड में आप सबका स्वागत है। पिछले एपिसोड में महर्षि वशिष्ठ जी प्रभु रामचंद्र जी को यह समझा रहे थे कि ब्रह्मांडीय माया कैसे भ्रांति उत्पन्न करती है और उससे हम कैसे पीछा छुड़ा सकते हैं। अगर आपको याद होगा तो कल के एपिसोड में महर्षि ये कह रहे थे, थोड़े समय के लिए अपनी चेतना को बिना किसी प्रकार का प्रयास किए बाहर रखो और वर्तमान में जियो। उन्होंने ये कहा था कि वर्तमान में जियोगे तो इस ब्रह्मांडीय माया से बच सकते हो। जब मन भूत और भविष्य से अपने को जोड़ना बंद कर देता है तो वह अमन हो जाता है, अमन हो जाता है। जब मन भूतकाल और भविष्य के काल के साथ अपने आप को जोड़ते रहता है ना, तभी वो मन रहता है। जैसे वो भूत और भविष्य के साथ जोड़ना बंद कर देता है तो वर्तमान में आता है, जैसे वर्तमान में आता है अमन हो जाता है। उस चर्चा में और आगे क्या हुआ वो देखेंगे इस एपिसोड में। वशिष्ठ जी ने कहा, मन की सीमाओं से मुक्त होने पर चेतना को अंतर्प्रज्ञा या Inner Intelligence कहते हैं। मन की सीमाओं से मुक्त जब हो जाता है मन, तो चेतना, मन भी चेतना ही है, तो चेतना को अंतर्प्रज्ञा कहते हैं। यह अमन की मूलभूत प्रकृति है और यह धारणाओं तथा अवधारणाओं के दोषों से दूषित नहीं होती। अमन की यही अंतर जो चेतना है, अंतर प्रज्ञा जो है, वो मूलभूत प्रकृति है। यह वास्तविकता है, यही परम शुभ भाव भी है। सत्य वास्तविकता यही स्थिति है, परम शुभ भाव भी यही स्थिति है। यही वह स्थिति है जिसे परमात्मा भी कहते हैं।
जब मन अमन हो गया उसी को तो परमात्मा भी कहते हैं। तो परमात्मा को प्राप्त कर लेना, यानी आज ये रहस्य उजागर हो रहा है कि मन का अस्तित्व नहीं रहा तो हमने परमात्मा को प्राप्त कर लिया, ये बात है। यही सर्वज्ञता है, सब कुछ इसमें ज्ञान में रहता है। ये वैसी स्थिति है। यह तब तक प्राप्त नहीं होती जब तक दुष्ट मन क्रियाशील रहता है। यहाँ पे मन को दुष्ट मन ऐसे उपाधि दी गई है क्योंकि जिसके वजह से हम परमात्मा स्वरूप नहीं बन सकते वो ये मन ही है, इसीलिए उसको दुष्ट कहा गया है। जहां मन होता है वहां इच्छाएं और आकांक्षाएं भी होती है, वही सुख और दुख के अनुभव भी होते हैं। मन ही कारक है आशाओं का, मन ही कारक है इच्छाओं का, मन ही कारक है सुख का, मन ही कारक है दुख का। जो चेतना सत्य से जागृत हो उठती है वह धारणाओं अवधारणाओं के फेर में नहीं पड़ती। धारणाएं कितनी सारी होती है हमारे भीतर, नहीं? हमारे जीवन में, हमारा जीवन धारणाओं से और अवधारणाओं से ही चलता है। मैं तो कहता हूं धारणाएं अगर ना हो तो हमें लगे कि जीवन चलाना डिफिकल्ट है, लेकिन महर्षि क्या कहते हैं, जो चेतना सत्य से जागृत हो उठती है ना, वो धारणा अवधारणाओं के भीतर नहीं उलझती, उसके फिर से ऊपर उठ जाती है। उसे तरह तरह के मनोवैज्ञानिक अनुभव होने पर भी उसमें न दृश्य संसार की माया व्याप्त होती है, न विभ्रम ही उत्पन्न होते हैं। मनोवैज्ञानिक अलग अलग अनुभव। गाधी की कहानी याद है आपको? गाधी की कहानी में वही तो हुआ ना, अलग अलग मनोवैज्ञानिक अनुभव हुए उसे, पर जब चेतना इन सारे ये मन की सीमाओं से चेतना मुक्त हो जाती है, फिर इसके फेर में वो नहीं पड़ती। जो लोग शास्त्रों के अध्ययन तथा संत महात्माओं की संगति से जागृत हुए हैं तथा निरंतर सतर्कतापूर्वक सत्य का अभ्यास करते हैं, उनकी चेतना दृश्य संसार से परे विशुद्ध स्थिति तक पहुंच जाती है।
महात्माओं की संगति से जागृत हुए और सतर्कता पूर्वक सत्य का जो अभ्यास करते हैं। बार बार ये बातें आ रही है योग वशिष्ठ में। संत जनों का संगत और सतर्कता पूर्वक स्वप्रयास, ये करने से ही मुक्ति या मोक्ष का अनुभव होता है, तब तक नहीं। अतः लोगों को अज्ञान और अनिश्चय से ऊपर अपने मन को उठाना चाहिए। अज्ञान से ऊपर उठाना ही चाहिए मन को। इसके लिए उन्हें धर्मशास्त्रों के अध्ययन में लगना चाहिए तथा संत महात्माओं की संगति करनी चाहिए। सत्संग करो और धर्मशास्त्रों का अभ्यास करो, तभी जाकर ये मन इस सबसे ऊपर उठ सकता है, मुक्ति की ओर जा सकता है, वरना मुमकिन नहीं है। परमात्मा के बोध में एकमात्र सहायक आत्मा या असीम चेतना ही होती है। अपनी आत्मा ही अपने दुखों का निस्तार करती है, इसलिए अपनी आत्मा और अपने प्रयास द्वारा बोध प्राप्त करना एकमात्र मार्ग है। चेतना ही सब कुछ है, ब्रह्मन भी है वो चेतना भी, तो उसमें बोध भी है। वही चेतना परमात्मा रूप तक भी पहुंचाती है। तो क्या करना पड़ेगा? अपने ही प्रयास से अपने आत्मा को, अपने चेतना को जानना पड़ेगा, उसको जगाना पड़ेगा, उसमें जो बोध है उसका एहसास करना पड़ेगा। परमात्मा के बोध में एकमात्र सहायक यह आत्मा ही है। अतः हे राम, इस संसार में सक्रिय रहते हुए भी बिना मन के रहो और इस बात का सदा बोध बनाए रखो कि मैं विशुद्ध चेतना ही हूं। मैं मन हूं, ये विचार, यह संकल्प अज्ञानता का प्रतीक है। मैं वो सीमित मन नहीं हूं, मैं वो असीम चेतना हूं। ये ज्ञान है। तो इस संसार में जियो, इस संसार में रहो, लेकिन अपने आप को मन मानकर नहीं, बल्कि विशुद्ध चेतना रूप हूं ये मान के। यह मेरा है, वह उसका है, यह मैं हूं आदि की धारणाओं का त्याग कर दो। अहम की वजह से होता है ना, ये मेरा है, ये उसका है, तो उसका भी त्याग कर दो, ये कहते हैं। और अविभक्त रूप आत्मा में स्थित रहो जब तक शरीर चलता रहे। वर्तमान और भविष्य को चेतना से एक समान देखो।
आत्म रूप में स्थित रहो। जब तक ये शरीर चलता रहे तब तक वर्तमान हो या भविष्य हो, एक नजर से देखो। चाहे जवानी हो, प्रौढ़ावस्था अथवा बुढ़ापा हो, चाहे दुख या सुख, चाहे जागृत स्वप्न या सुषुप्त अवस्था हो, हर स्थिति में आत्मा की चैतन्य अवस्था में स्थित रहो। सारी ये जो स्थूल शरीर की जो भी अलग-अलग हमारी कंडीशंस होती है, जैसे बाल्यावस्था या प्रौढ़ावस्था, वृद्धावस्था, या ये जो चेतना हम कहते हैं ना, मन जो हमारा है वो कभी जागृत अवस्था में रहता है, सुषुप्ति में रहता है, तुरीयावस्था में रहता है, स्वप्नावस्था में रहता है। उन अवस्था चाहे कुछ भी हो, जवानी हो, बुढ़ापा हो, जागृत हो, सुषुप्त हो, उस अंतिम जो चेतना है उसी में स्थित रहो, उस विशुद्ध चेतना के ही साथ रहो। विषयों, आशाओं तथा इच्छाओं का त्याग करो और ज्ञान में स्थित रहो। विषय जो हमारे इंद्रिय जिसमें दिलचस्पी लेते हैं उन्हें विषय कहा गया है। इंद्रियों को जिन सारे चीजों में दिलचस्पी आती है ना, वही विषय होते हैं। तो विषयों से दूर रहो, इच्छाओं का त्याग करो, शुभ और अशुभ के भाव भी छोड़ो। आगे कह रहे राग और द्वेष को भी छोड़ो। इतना सिर्फ जानो कि तुम ही चेतना हो और यही सार है। सारा शुभ अशुभ, इच्छाएं, आकांक्षाएं सबको त्याग कर, त्याग कर का मतलब अपने आप को उनसे संलग्न ना करो, वरना क्या हो जाता है, अरे वो इच्छा इतनी प्रबल हो जाती है कि मैं वो इच्छा में ही अपने आप को मानने लगता हूं। शुभ और अशुभ का भाव इतना प्रबल हो जाता है कि मैं अपने आप को उसमें समाकर वो मानने लगता हूं, शुभ हूं, अशुभ हूं, इच्छा हूं, आकांक्षा हूं। नहीं, इस सबसे ऊपर जो चेतना है उसमें स्थित हो जाओ। यह अनुभव करो कि कर्ता, कर्म या क्रिया तुम्हें स्पर्श नहीं करते। ना तुम कर्ता हो, ना तुम कर्म, ना तुम क्रिया, इसके भी परे हो। बहुत सुंदर है ये। तो कर्ता यानी मैं जो कर रहा हूं, कर्म यानी जो हो रहा है, और क्रिया जो हो रही है, ये तीनों अवस्थाओं के चेतना परे है, ब्रह्मन परे है, उसके साथ साथ स्थित हो जाओ।
बिना किसी हलचल के शांत हो जाओ। कितना सुंदर है, शांत हो जाओ। जैसे शांत हो जाओगे ना, चेतना के रूप में ही स्थित हो जाओगे। बिना हलचल के शांत हो जाओ। यह जानो मैं ही सब कुछ हूं और गहरे नींद में होते हुए भी जागृत हूं। योगी की यह अवस्था होती है, वो गहरे नींद में होने के बावजूद भी जागृत रहता है। तो योगी बनो, उस परम तत्व के साथ योग प्रस्तापित करो, ये महर्षि कह रहे हैं। अद्वैत और द्वैत संबंधी स्थितियों से भी अपने आप को अलग रखो और उस विशुद्ध चेतना और स्वाधीनता की स्थिति में स्थित हो जाओ जो समभाव की परिचायक है। इस बात का बोध रहे कि मुझ में और औरों में भी व्याप्त चेतना अभिव्यक्त है और इसी पर दृढ़ और अटल बने रहो। अद्वैत द्वैत संबंधी स्थितियों से भी अपने आप को अलग कर लो। द्वैत और अद्वैत भी भ्रांति फैला सकती है, इनडायरेक्टली ये कह रहे हैं, तो उससे भी अपने आप को अलग कर लो। चेतना की जो विशुद्ध चेतना की स्थिति है उसमें समभाव प्रस्तापित करो। चेतना की स्थिति के साथ संलग्न हो जाओगे ना, उसमें लयबद्ध हो जाओगे, एकरूप हो जाओगे, फिर सत्य समझ में आएगा। आज के एपिसोड के लिए इतना ही। अगले एपिसोड में देखते हैं महर्षि और प्रभु रामचंद्र जी के बीच और क्या चर्चा होती है। तब तक के लिए जय गुरुदेव।
अगर आपके इस वीडियो को लेकर कुछ सवाल हैं तो कमेंट सेक्शन में जरूर लिखें, जिसके ऊपर हम आने वाले वीडियोस में चर्चा करेंगे।